Option trading 500 रुपये में, 1000 रुपये में कैसे करें, Option trading किसे कहते हैं, Option trading में कॉल और पुट क्या होते हैं, Option trading कैसे की जाती है, Option trading किस तरह से करें जिसमें आपका हमेशा प्रॉफिट हो। और इस वीडियो में मैंने 500 रुपये में, 1000 रुपये में Option trading करके भी दिखाई है और उसी पैसे को मैंने 9 गुना तक करके दिखाया है। ये वीडियो देखने के बाद आपके Option trading से रिलेटेड जितने भी डाउट्स हैं सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तो आपसे ये रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लास्ट तक देखना, अगर एक भी पार्ट वीडियो का मिस हुआ तो पूरी वीडियो आपको समझ में नहीं आए। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि Option trading में कॉल और पुट क्या होते हैं। Option trading आप एक पर्टिकुलर स्टॉक में भी कर सकते हैं, Nifty और bank nifty में भी कर सकते हैं। मैक्सिमम लोग Nifty और bank nifty में करते हैं, तो हम इसी में समझेंगे। मान लो Nifty आपकी चल रही है 16,200 पे और bank nifty चल रही है 34,500 पे। अगर आपको लगता है Nifty ऊपर की तरफ जाएगी तो यहाँ पे आपको 16,200 की सी यानी कि कॉल ऑप्शन बाई करना है। अगर आपको लगता है Nifty नीचे की तरफ जाएगी तो आपको 16,200 की पी यानी कि पुट ऑप्शन बाई करना है। इसी तरह से आप bank nifty में भी समझ सकते हैं। जैसे मान लो bank nifty आपकी चल रही है 34,500 पे, अगर आपको लगता है bank nifty ऊपर की तरफ जाएगी तो आपको सी बाई करना है यानी कि कॉल ऑप्शन। अगर आपको लगता है bank nifty नीचे की तरफ जाएगी तो आपको पी बाई करना है यानी कि पुट ऑप्शन। तो अब आप यहाँ पे Option trading में कॉल और पुट क्या होता है समझ गए होंगे। तो चलिए अब हम आगे चलते हैं। अब हम जानेंगे कि Option trading किसे कहते हैं और Option trading कैसे की जाती है। Option trading क्या होती है इसके ऊपर आपने बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे जिसमें आपको बताया जाता है कि आपको एक टोकन मनी देना होता है। इस तरीके से आपको समझाया गया होगा और आप समझ भी गए होंगे। लेकिन जो बिगिनर्स होते हैं उनके लिए ये थोड़ा समझना टफ है, तो मैं उनको ऐप में ही चल के समझाऊंगा जिससे कि वो आसानी से समझ जाएँ। मैंने ऐप ओपन कर लिया है। यहाँ मैंने दो ट्रेड ऐड किया है, एक 16,200 की कॉल और दूसरी 16,200 की पुट। चलिए हम 16,200 की कॉल में ही समझेंगे। अब मैं अगर इसका एक लॉट लूँगा तो ये मुझे पड़ेगा 9,420 रुपये का। अब अगर इस ट्रेड की प्राइस 188 से बढ़कर 400 चली गई तो हमें 10,580 रुपये का प्रॉफिट हो जाएगा। अगर इसकी प्राइस 188 से 50 रुपये पे आ गई तो अब मुझे 6,920 रुपये का नुकसान हो जाएगा। जब आप यहाँ पे ट्रेड लेते हो तो आप में और इस ट्रेड में कॉन्ट्रैक्ट साइन होता है। कॉन्ट्रैक्ट ये साइन होता है कि जो भी आप ट्रेड ले रहे हो उसकी एक्सपायरी जिस भी दिन की है तब तक के लिए इस शेयर की प्राइस चाहे घटती है या बढ़ती है, इसमें जो भी प्रॉफिट होगा वो आपका होगा और जो भी नुकसान होगा वो आपका होगा। तो बेसिकली आपको यहाँ पे टोकन मनी देना होता है। जैसे कि आपने देखा 16,200 की कॉल आपको 9,420 रुपये में मिल रही थी। तो यही 9,420 रुपये आपकी टोकन मनी होती है और ये मनी आपकी 100 गुना से 200 गुना भी हो सकती है और आपका ये पूरा अमाउंट जीरो भी हो सकता है। तो अगर आप Option trading करते हैं या करना चाहते हैं तो आप दोनों के लिए तैयार रहें, प्रॉफिट के लिए भी और लॉस के लिए भी। और मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि अगर आपके पास एक्स्ट्रा पैसे हैं तभी Option trading करें, अदरवाइज़ Option trading ना करें। Option trading बहुत रिस्की होता है। अब आप समझ गए होंगे Option trading किसे कहते हैं और Option trading कैसे की जाती है। अगर आप Option trading करना चाहते हैं तो उसके लिए आपके पास डीमैट अकाउंट होना चाहिए। बिना डीमैट अकाउंट के आप Option trading नहीं कर सकते। पिछले वीडियो में बहुत सारे कमेंट आए थे कि आप कौन सा ब्रोकर यूज़ करते हो, और इस वीडियो में भी बहुत सारे कमेंट आने वाले हैं कि आप ये जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग दिखा रहे हो ये कौन से ऐप की हैं, कौन से ब्रोकर में आपने ये सब करके दिखाया। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो भी स्क्रीन रिकॉर्डिंग आपने देखी, जो भी मैंने आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करा, वो सब मैंने angel one की ऐप में करके दिखाया। angel one और Upstox दोनों मेरे पर्सनल फेवरेट हैं, इनकी दोनों की सर्विस काफ़ी अच्छी है, तो मैं यही दोनों ऐप यूज़ करता हूँ। अगर आपको भी अपना डीमैट अकाउंट ओपन करना है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और आप अपना वहाँ पे जाके अकाउंट ओपन कर सकते हैं। अकाउंट ओपन करना बिल्कुल फ्री है, तो आप अभी जाइए और अपना अकाउंट ओपन करिए। चलिए अब हम जानेंगे कि Option trading कैसे करें जिसमें आपको हमेशा प्रॉफिट हो। तो यहाँ पे जब बिगिनर्स आते हैं तो बस वो एक ही चीज़ सोच के आते हैं, अगर मैं 5,000 यहाँ पे लगा रहा हूँ तो मैं आज 25,000 लेके जाऊँगा, अगर मैं 25,000 लगा रहा हूँ तो मुझे 75,000 लेके जाना है। आपको यहाँ पे समझने वाली ये बात है कि जब वो यहाँ पे आते हैं तो उन्हें सिर्फ बेसिक चीज़ें पता है, जैसे कि शेयर को बाई कैसे करना है, सेल कैसे करना है, इंट्राडे क्या होता है, कैरी फॉरवर्ड क्या होता है, एक्सपायरी डेट क्या होता है। बस बेसिक चीज़ें उनको पता है Option trading के बारे में, और वो एक्सपेक्ट करते हैं कि मैं यहाँ पैसा अपना 4 गुना करके जाऊँगा। तो सर, जब आप कहीं जॉब करने जाते हैं तो पहले आपको वहाँ पे ट्रेनिंग दी जाती है, 10 दिन 12 दिन की पहले आपकी वहाँ पे ट्रेनिंग चलती है, उसके बाद आपको उस कंपनी में ऑन रोल किया जाता है। तो कहने का मतलब जब भी आप Option trading करने आते हैं तो पहले सीखिए, लर्निंग पे फोकस करिए। और जैसे कि मैं हर वीडियो में कहता हूँ आपको कि आपको स्टार्टिंग में कम अमाउंट में ट्रेड करना है, 1000 रुपये में, 1500 रुपये में, 500 रुपये में, इतने में आपको ट्रेड करना है और पहले सीखना है। आपको बड़े अमाउंट में पहले Trading नहीं करना है। और आपको डेली न्यूज़ पढ़ना है और जो भी न्यूज़ आप पढ़ते हैं उस न्यूज़ से मार्केट में क्या असर होगा उसको जानने की कोशिश करना है। डेली चार्ट देखना है आपको और डेली कम से कम 5 से 6 चार्ट आपको डेली बनाना है। डेली Trading करना ज़रूरी नहीं है, लेकिन आपको डेली मार्केट में एक्टिव रहना बहुत ज़रूरी है कि मार्केट में क्या चल रहा है।
आप अपने आप को अपडेट रखें, अपने लर्निंग पे आप फोकस करेंगे तो आपका प्रॉफिट अपने आप। तो चलिए अब हम जानेंगे कि 500 रुपये में 1000 रुपये में Option trading कैसे करें। बहुत लोग बोलते हैं कि 500 रुपये में 1000 रुपये में Option trading नहीं होती है, आपके पास बड़ा कैपिटल होना चाहिए, 10,000 15,000 से आपको स्टार्ट करना पड़ता है। तो उनको ये वीडियो ज़रूर देखना चाहिए। ये स्क्रीन रिकॉर्डिंग आप देख सकते हो, मैंने 19 रुपये के प्राइस पे 17,450 की कॉल ली थी, जिसकी एक्सपायरी डेट थी 10 फ़ेब की, और ये ट्रेड मुझे 950 रुपये में पड़ा। जब तक मैं देख रहा था तब तक इसकी प्राइस 29, 30, 28 ऐसे चल रही थी। फिर मुझे कहीं जाना था, मैं वहाँ चला गया और फिर मैं लौट के आया तो नहीं देखा था मैंने उसको। फिर मैं सुबह जब खोल के देखता हूँ 12 बजे के बाद, तो इसकी प्राइस 174 को टच कर रही थी। आप खुद देख सकते हो। 900 रुपये लगाए और प्रॉफिट हुआ 9000 रुपये तक का, यानी कि पैसा 9 गुना तक हो गया। तो ये जो कहते हैं कि आपके पास ज़्यादा पैसा होना चाहिए Option trading करने के लिए, तो आप ये देख सकते हो, सिर्फ मैंने 900 रुपये लगाए थे और 9000 रुपये तक का प्रॉफिट हुआ मुझे। तो आपका ट्रेड अच्छा होना चाहिए, अगर आपकी रिसर्च अच्छी रहेगी तो आप ट्रेड अच्छा लोगे और जब आपका ट्रेड अच्छा होगा तो आपको प्रॉफिट भी अच्छा मिलेगा। तो आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि Option trading आप जब भी करें तो कम अमाउंट में करें, पहले आप सीखें, जब आप सीख जाते हैं तो आप कर सकते हैं। Option trading जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि बहुत ज़्यादा रिस्की है, तो अगर आपके पास एक्स्ट्रा पैसे हों उसी से Option trading करें। अगर आपके पास एक्स्ट्रा पैसे नहीं हैं तो आप Option trading ना करें, क्योंकि यहाँ पे आपका पूरा अमाउंट 2 मिनट में ज़ीरो हो सकता है। तो आप इस बात का ध्यान। I hope option trading से रिलेटेड जो भी डाउट्स थे आपके सारे डाउट्स क्लियर होंगे। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।